हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका जस्ट फोकस आईएएस में। मेरा नाम है ललित आनंद। हम लोग पढ़ रहे थे भारतीय कला एवं संस्कृति, जिसमें हमने अपना दूसरा चैप्टर भारतीय चित्रकलाएँ शुरू किया था और आज हमें बात करनी थी दक्षिण भारत के लघु चित्र की। ठीक है, तो लघु चित्र बनाने का जो प्रचलन था वो दक्षिण भारतीय राज्यों में भी पहले से ही था, ठीक, लेकिन इसका जो विकास हुआ, इसका विकास हुआ आरंभिक मध्ययुगीन काल में। ठीक है, अब इन चित्रकलाओं में क्या होता था, इन चित्रकलाओं में व्यापक मात्रा में सोने का प्रयोग होता था और इसी कारण क्या था कि ये उत्तर भारतीय शैलियों से भिन्न थी। ठीक है, दूसरी इसकी विशेषता ये थी कि यहाँ क्या होता था कि यहाँ संरक्षक शासकों के चित्र नहीं बनाए जाते थे, ठीक है, बल्कि इनके स्थान पर क्या होता था, दैवीय चित्रों की चित्रकारी की जाती थी। ठीक है, यानी कि जो अधिक ध्यान केंद्रित था वो अधिक ध्यान केंद्रित था दैवीय चित्रों की चित्रकारी पर, जबकि अभी तक क्या था अपने उत्तरी भारतीय चित्रों में भी क्या था कि संरक्षक शासकों के चित्र बनाए जाते थे। ठीक है, जबकि यहाँ पे जस्ट उसके विपरीत है। ठीक, बात कर लेते हैं दक्षिण भारत के लघु चित्र की कुछ प्रमुख शैलियों की। ठीक, इनमें हम सबसे पहले चलते हैं तंजोर चित्रकला की तरफ। तो जो तंजोर चित्रकला है वो एक विशिष्ट प्रकार की आलंकारिक चित्रकलाओं के लिए प्रसिद्ध है। पहली बात तो ये, ठीक, जो मराठा शासक थे, मराठा शासकों ने 18वीं सदी में इसे संरक्षण दिया था। ठीक है, अब ये चित्रकला इस विषय में भी अद्वितीय है कि उत्तर भारत में क्या होता था, उत्तर भारत में मुख्य रूप से वस्त्र और चर्म पत्र का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, जबकि यहाँ क्या है, यहाँ अधिकतर कांच और काष्ठ पर चित्र बनाए जाते हैं। ठीक है, और उत्कृष्ट रंग और पैटर्न पर स्वर्ण पत्र और का उदारतापूर्वक प्रयोग किया जाता है। ठीक है, बात क्लियर हुई। यानी कि अपने उत्तर भारत में क्या था, उत्तर भारत में वस्त्र और चर्म पत्र का प्रयोग होता था। दक्षिण दक्षिण भारत में क्या हो गया कि वहां कांच और काष्ठ पर निर्मित होते थे चित्र। ठीक, अब इन्होंने क्या किया है कि इनके चित्र चिरकालिक प्रभाव के लिए, चिरकालिक मतलब लंबे समय के प्रभाव के लिए इन्होंने क्या किया कि अलंक लंबे समय के प्रभाव के लिए कई प्रकार के रत्न और तरासे हुए कांच का प्रयोग किया। ठीक, और जो अधिकतर अधिकतर चित्र हैं उसमें क्या है कि मुस्कुराते हुए कृष्ण को भिन्न मुद्राओं में दिखाया गया है कि कृष्ण मुद्रा रहे मुस्कुरा रहे हैं और उनकी अलग-अलग मुद्राएं चित्रित हैं। ठीक है, विभिन्न मुद्राएं हैं। ठीक, अब ये जो चित्रकला थी तंजोर चित्रकला, ये सरफोजी महाराज के समय में चरम पर पहुंची। ठीक है, सरफोजी महाराज ने इसको संरक्षण दिया। ठीक, इसकी वर्तमान की बात करें तो तंजोर चित्रकला जो है ये वर्तमान में ही प्रचलित है, लेकिन वर्तमान में इसके विषय बदल गए हैं। अब विषय क्या हो गए हैं, पक्षी, जंतु और भवन। अब इनके विषय ये हो गए हैं। ठीक, हम बात करते हैं मैसूर चित्रकला की। ठीक, तो मैसूर चित्रकला यानी कि मैसूर राज्य के शासकों द्वारा संरक्षित की गई, पहली बात तो ये। दूसरी बात, इनके जो विषय हैं, इसके प्रमुख विषय हैं हिंदू देवा देवता और देवियां।
ठीक, हिंदू देवता और देवियों के चित्र करना इनके प्रमुख विषय हैं। ठीक है, इसकी जो अद्वितीय विशेषता है, इसकी अद्वितीय विशेषता ये है कि इसमें दो या दो से अधिक आकृति होती हैं और उनमें वास्तविक आकार और रंग के विषय में एक आकृति अन्य सभी में प्रधान होती है। मानिए कि एक देवी की आकृति बनाई और उसके दोनों तरफ़ दो हाथी बना दिए। ठीक है, तो ये जो देवी की आकृति है ये रंग और आकार में जो होगा ये इन दोनों में प्रधान होगी। ठीक है, ये इसकी एक अद्वितीय विशेषता है मैसूर चित्रकला की। ठीक है, इसके अतिरिक्त क्या होता था कि चित्रकारी करने की तकनीक भी उत्तर भारतीय शैलियों से भिन्न है। इसमें जैसोपोस्ट तकनीक का प्रयोग किया गया है। ठीक है, जैसोपोस्ट तकनीक ये रहा। जैसोपोस्ट तकनीक का मतलब कि जिंक ऑक्साइड हुआ जैसो, और पेस्ट जो है वो है अरेबिक गम का मिश्रण। ठीक, इसका प्रयोग किस लिए किया जाता था? तो इससे क्या होता था कि चित्रकारी को एक विशिष्ट आधार मिल जाता था। ठीक है, एक विशिष्ट आधार मिल जाता था जिससे क्या होता था कि पृष्ठभूमि में चमक उत्पन्न हो जाती थी। अब इस पृष्ठभूमि में चमक उत्पन्न है तो होगा क्या कि इसको संतुलित करने के लिए कम चमक वाले हल्के रंगों का प्रयोग किया जाएगा, वरना तो पृष्ठभूमि हावी रहेगी चित्र पे। ठीक है, तो पृष्ठभूमि चमकदार होती थी और उसके ऊपर जो चित्र बनता था वो कम चमक वाले हल्के रंगों का प्रयोग उस चित्र में किया जाता था। ठीक, बात करते हैं आधुनिक चित्रकला की। तो आधुनिक चित्रकला में हम सबसे पहले पढ़ते हैं कंपनी चित्रकला। तो कंपनी चित्रकला यानी कि औपनिवेशिक काल में क्या हुआ कि चित्रकारी की एक संकर शैली उभरी। अब ये संकर शैली कैसे विकसित हुई, संकर शैली है क्या? तो इसमें क्या है, राजपूत, मुगल और अन्य भारतीय शैलियाँ जो हैं उनका मिश्रण है। ठीक है, इसमें क्या है कि चित्रकारी में चित्रकारी में यूरोपीय शैलियों और तकनीकों का समावेश है। ठीक, ये किस समय विकसित हुई? तो ये उस समय विकसित हुई जब ब्रिटिश कंपनी अधिकारियों ने भारतीय शैली में जो प्रशिक्षित चित्रकार थे उनको अपने यहाँ बुलाया, नियोजित किया। ठीक, तो यूरोपीय रुचियों ने क्या किया कि भारतीय प्रशिक्षण से जो भारतीय प्रशिक्षण में जो भारतीय चित्रकार हैं, ठीक, उनसे अपनी चित्रकलाएँ बनवाई। ठीक है, तो यूरोपीय रुचियों के कारण ही क्या हुआ कि भारतीय प्रशिक्षण से सम्मिश्रित ये हो गई। ठीक है, कि उन्होंने यहाँ से भारतीय चित्रकारों को बुलाया और अपनी रुचियों के अनुसार उनसे चित्र बनवाए। ठीक है, तो हुआ क्या कि भारतीय प्रशिक्षण में से ये सम्मिश्रित हो गई। ठीक, इनकी विशेषता क्या है, कंपनी चित्रकला की विशेषता क्या है? तो विशेषता यह है कि इसमें एक तो जल रंगों का प्रयोग है, दूसरा तकनीकी रेखीय परिप्रेक्ष्य के साथ छाया प्रभाव की उपस्थिति है। ठीक है, अब ये शैली उत्पन्न कहाँ हुई? तो ये शैली कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली, पटना, वाराणसी, तंजोर में उत्पन्न हुई। ठीक है, इसमें जो सर्वाधिक प्रसिद्ध व्यक्ति हैं वो एक सेवक राम हैं, ईश्वरी प्रसाद हैं और गुलाम अली खान हैं। ठीक है, गुलाम अली खान। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
आगे बात करते हैं हम बाजार चित्रकला की। ठीक है, तो यह शैली भी भारत में यूरोपीय प्रभाव से प्रभावित थी। ठीक है, ये कंपनी चित्रकलाओं से तो भिन्न थी। क्यों क्यों भिन्न थी? क्योंकि इस शैली ने यूरोपीय तकनीकों और विषय वस्तुओं का भारतीय तकनीकों और विषय वस्तुओं के साथ में सम्मिश्रण किया। ठीक, साधारण शब्दों में समझो कि इस शैली ने क्या किया, जो बाजार चित्रकला शैली थी, इस शैली ने क्या किया कि जो कंपनी की चित्रकला शैली थी उसको, ठीक है, यानी कि जो यूरोपीय तकनीक थी वो, उनको भारतीय तकनीक के साथ में मिला दिया। ठीक है, बाजार शैली ने। और बाजार शैली की एक विशेषता ये भी है कि बाजार शैली ने किसी भारतीय प्रभाव को ग्रहण नहीं किया। ठीक है, बल्कि ये जो चित्रकार थे इन्होंने ग्रीक और रोमन मूर्तियों का ही प्रभाव ग्रहण किया और ग्रीक रोमन मूर्तियों की प्रतिकृतियाँ बनवाई। ठीक है, यह शैली बंगाल और बिहार में प्रचलित थी। ठीक, यहाँ क्या होता था कि जैसे चित्र जो होते थे प्रतिदिन बाजार के चित्र बनाए जाते थे। ठीक, जो यूरोपीय पृष्ठभूमि के साथ भारतीय बाजारों का प्रदर्शन करते थे। ठीक है, मतलब पृष्ठभूमि क्या थी, यूरोपीय थी, और प्रदर्शन किसका है, भारतीय बाजारों का प्रदर्शन है। ठीक, यदि इसमें प्रसिद्ध शैली में इसमें बात करें तो इसमें क्या है कि ब्रिटिश अधिकारियों के समक्ष भारतीय वीरांगनाओं का नृत्य प्रदर्शन है। ठीक है, ब्रिटिश अधिकारियों के समक्ष क्या है, भारतीय वीरांगनाएँ जो है वो नृत्य प्रदर्शित कर रही हैं। ठीक है, यदि धार्मिक विषयों की बात करें कि धार्मिक विषयों पर चित्रकला, तो गणेश जैसे जो देवता थे अपने, ठीक है, गणेश जैसे देवता मतलब जिनके मतलब गणेश जी का क्या था कि सर पर हाथी का मुख था उनके, यानी कि गणेश जी का जो मुँह था वो हाथी का था और बाकी जो शरीर था वो मानव आकृति थी, तो इसलिए उस प्रकार के चित्र जो थे इसमें बैन थे। ठीक है, बैन क्यों थे? क्योंकि इस प्रकार के चित्र यूरोपीय धारणा से अलग थे, इसलिए बाजार चित्रकला में इस प्रकार के देवों की आकृति निषिद्ध थी। ठीक, अब बात करते हैं हम राजा रवि वर्मा की। ठीक, तो राजा रवि वर्मा जो थे वो भारत के महान चित्रकार हैं। ठीक, यदि आपने एक फिल्म आई थी राजा रवि वर्मा जो रणदीप हुड्डा की थी, ठीक है, उसमें राजा रवि वर्मा का एक कैरेक्टर प्ले किया है रणदीप हुड्डा ने। ठीक, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इनके एक शिष्य थे दादा साहेब, ठीक है, जिनके नाम पे बॉलीवुड में भी दादा साहेब फाल्के अवार्ड दिया जाता है, जिन्होंने सिनेमा का आविष्कार किया था, उन्होंने सिनेमा को आरंभ किया था। ठीक है, जो राजा रवि वर्मा थे इनको आधुनिक चित्रकारी शैली का प्रवर्तक माना जाता है। ठीक, इस शैली को क्या था, पाश्चात्य तकनीकों और विषय वस्तुओं के भारी प्रभाव के कारण आधुनिक कहा गया। ठीक है, वे वे अद्वितीय क्यों थे? वो अद्वितीय थे क्यों? क्योंकि उन्होंने दक्षिण भारतीय चित्रकारों के जो तत्वों को रंग और शैली की पाश्चात्य शैली से संयुक्त कर दिया। साधारण शब्दों में उन्होंने क्या किया कि जो दक्षिण भारतीय चित्रकारी के तत्व थे, ठीक है, उसको पाश्चात्य शैली के साथ में मिला दिया, ठीक, इसलिए वो अद्वितीय थे, ठीक। राजा रवि वर्मा केरल से संबंधित थे और वो अपने उत्कृष्ट कला कौशल और जीवंत चित्रकलाओं के कारण उनको क्या कहा जाता था, उनको पूर्व का रफेल कहा जाता था। ये बात आपको रट लेनी है, ठीक। यदि इनके प्रसिद्ध चित्रों की बात करें, इनके प्रसिद्ध चित्र कौन से हैं, तो लेडी इन द मूनलाइट और मदर इंडिया, ये आपको याद रख लेने हैं, ठीक है। लेकिन उन्हें जो राष्ट्रव्यापी पहचान प्राप्त हुई थी वो उनको प्राप्त हुई थी सीता अपहरण का चित्र बनाया था उसके कारण, यानी कि रामायण पर आधारित चित्रों के कारण उनको राष्ट्रव्यापी पहचान प्राप्त हुई, ठीक। अब बात करते हैं बंगाल की कला शैली की। तो बंगाल की कला शैली जो है ये भी अद्वितीय है, ठीक है। अब ये क्यों अद्वितीय है इसकी बात हम करेंगे। तो ऐसा माना जाता है कि बंगाल की शैली 1940 से 1960 की वर्तमान चित्रकलाओं की शैलियों के प्रति क्या है, प्रतिक्रियावादी दृष्टिकोण रखती है, ठीक है। यहाँ क्या है, ये शैली अद्वितीय क्यों है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है, साधारण रंगों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, साधारण रंगों का प्रयोग किया जाता है। और बंगाल शैली का जो विचार था वो अविंद्रनाथ टैगोर की रचनाओं से विकसित हुआ। ये अविंद्रनाथ टैगोर कौन थे? ये अपने रविंद्रनाथ टैगोर के भतीजे, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर के भतीजे थे ये, ठीक। उनकी जो एक वो थी अरेबियन नाइट श्रृंखला, ठीक, इसने विश्व स्तर पर पहचान बनाई, ठीक है, क्योंकि इसने क्या किया, भारतीय चित्रकला की पूर्व शैलियों से अलग होकर कुछ नया प्रस्तुत किया था, ठीक है, इसलिए इसकी पहचान विश्व स्तर पर बन गई, ठीक। बात करते हैं चित्रकला की क्यूबिस्ट शैली की, ठीक है। तो जो चित्रकला की क्यूबिस्ट शैली है ये आई कहाँ से, तो यूरोप में क्यूबिस्ट आंदोलन हुआ था, वहीं से प्रेरणा प्राप्त करके चित्रकला की क्यूबिस्ट शैली आई, ठीक है। अब अगर इसने एक आंदोलन से प्रभाव ग्रहण किया था, क्यूबिस्ट आंदोलन से प्रभाव ग्रहण किया था, तो इसमें कुछ ऐसे तत्व होंगे जो उस आंदोलन से मिलते जुलते होंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होता था कि इसमें वस्तुओं को पहले विभाजित किया जाता था, ठीक, और उन्हें फिर पुनः विश्लेषित करके संयोजित किया जाता था, ठीक है। हमारे यहाँ जो भारत के प्रसिद्ध हैं वो है एम एफ हुसैन, ठीक। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने रोमांस का मानवीकरण किया था। यदि कि एग्जाम्पल देखें कि क्यूबिस्ट शैली में क्या हो सकता है, तो उसमें एक तरह से एक ऐसे फेस किसी का बना है, एक यहाँ फेस बना है, एक यहाँ फेस बना है, इस प्रकार के चित्र उसमें होते थे। आप एम एफ हुसैन का कोई खोल के, कोई गूगल करके उस पर देख सकते हैं उसका चित्र कैसा होता था, ठीक है। जो इस चित्रकार में, इस चित्रकला में क्या होता था कि चित्रकार क्या करते थे कि अमूर्त कला प्रारूपों का प्रयोग कर कैनवास पर पुनः संरचना करते थे, ठीक है, और रेखाओं और रंगों के बीच बिल्कुल सही संतुलन प्राप्त करने का प्रयास किया जाता था, ठीक है, क्यूबिस्ट शैली में। ठीक, तो लगता है, मुझे लगता है कि शायद क्लियर हुआ होगा। यदि क्लियर नहीं हुआ हो तो आप बताना, फिर से इस पे बात करेंगे एक बार। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी आप ये ज़रूर बताएं, लाइक कमेंट करके अपना रेस्पॉन्स बता सकते हैं। ठीक, कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और इसकी जो पीडीएफ होंगी, जब हम चित्रकलाएं ख़त्म कर लेंगे तो मैं एक साथ ग्रुप में डाल दूंगा टेलीग्राम में, आप लोग वहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, तो जल्द मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.